मुझे बहुत खुशी है यहाँ पे अपने गाउं देहाद से लगबख 20-25 कबड़ी के खिलाड़ी ऐसे हैं मेरे को बताया गया है जो की देश के राष्ट्र के लेवल पे भारत के लिए खेल चुके अंतराष्ट्रे लेवल पे खेल चुके हैं और पाच अर्जुन वाड़ी हैं एक कहर से है दो निजामपुर गाउं से है एक बांकनेर से है एक जोंती से है दिली सरकार की देखो जब आदमी जीत जाता है ना मेडल ले आता है तो सारे कोई कुछ हिनाम देता है कोई कुछ हिनाम देता है कोई कुछ हिनाम देता है असली समस्या तो तब होती है जीतन जीतने के वक्त जो संघर्ष कर रहा होता है खिलाड़ी, मेडल जीतने के पहले, तब बहुत कम सरकारे हैं जब उसकी मदद करने के लिए आती है, जो भी सत्पाल जी भी कह रहे थे. दिल्ली में हमने दो, तीन किसम की पॉलिसी बिना रहे है, एक प्ले एंड प्रोग्रेस है, छोटे बच्चे, छोटे बच्चे, तेरा चौदा साल से कम उमर के बच्चे, अगर उनके अंदर हमें पोटेंशल दिखाई देता है, तो हम उनको साल के दो से तीन लाख रुपे द बच्चपन में पकड़ लेते हैं बच्चो को, तब से उनको तैयार करना चालू करते हैं खेल के लिए, अभी उस लेवल पे तो हम नहीं पहुंचे कि हम बच्चो को पकड़ लें, लेकिन बच्चो की मदद तो करी सकते हैं थोड़ा सा पैसा दे के, तो वो हम प्ले एंड प्रोग्रेस पॉलिसी है, जिसमें 13-14 साल से कम बच्चो को, अगर उनमें हमें हुनर दिखाई देता है कि ये बच्चा बड़ा होके, इस खेल में कुछ कर सकता है, तो उसे साल के 2-3 लाक रुपे हम देते हैं, और वो एक बोर्ड है, वो तैय करता है, उस बच्चे का एक् मिशन एक्सिलेंस है, मिशन एक्सिलेंस है, जिसमें जो नैशनल लेवल पर खिलाड़ी होते हैं, नैशनल लेवल पर अगर कोई मेडल ले आता है, तो उसको तैयारी अंतर रुपे या राश्ट्रे स्थर पे फिर और अपना वो सुधारने के लिए 16 लाक रुपे उसको साल के दिये जाते हैं ताकि वो अपनी कोचिंग कर सके अंतराश्ट्रे कोच रखना है वो रख सके तो 16 लाख रूपस को दिये जाते हैं जब मैं पहली बार चुनाव लड़ा था तो गाउं दिहात में जब भी जाता था एक सबसे बड़ी डिमांड होती थी जी सबसे ज़्यादा खिलाड़ी हमारे गाउं दिहात से निकलते हैं लेकिन गाउं दिहात में खेलने की सुविधा बहुत कम है मैं आपको पिता दू एक तो यह बवाना स्टेडियम जो है इसको पूरा चमका दिया गया आप लोगों ने देखा होगा 16 करोड रुपे इस बवाना स्टेडियम को रिनोवेशन करने के लिए खर्च किये गए हैं नजवगड में नया स्टेडियम नया स्पोर्ट कम्प्लेक्स बनके तयार हो गया है कैर में नया स्पोर्ट कम्प्लेक्स बनके तयार हो गया है मुंडेला में नया स्पोर्ट कम्प्लेक्स बनके तयार हो गया है पूट कला में synthetic track बनके तयार हो गया है प्रालादपूर में sports complex बनके तयार हो गया है कटेवड़ा में sanction हो गया और बहुत जल्दी बन जाएगा मिट्राओं गाओं में जढ़ोदा में समस्पूर में इन सब जेगे sports complex बनके तयार हो नहीं है इतने बड़े स्टर के उपर मातर साथ साल के अंदर किसी सरकार ने मैंने समझता कि गाउन देहाद के अंदर स्पोर्स इंफ्रास्स्रेक्षर को बढ़ाने के लिए कभी काम किया। और अभी और भी बहुत सारी प्लैनिंग है आपके गाउं दिहात में स्पोर्ट्स को बढ़ावा देने के लिए